कि शब्से पहते हैं मैं बता दूं कि यह फोटो जो वायरल हो रही है यह जन्वरी का फोटो है और जब हम लोग विधानसभा कमिटी के टूर में कि दुंका साहेवगांज पाकूर उधर के जीलोंग में गए थे और वहां से जब लौट रहे थे तो धन्वाद सरकेट हाउस में फ्रेस होने के लिए मैं रुखा था उसी दौरान पार्टी के कार्ज करता कुछ मुझे से मिले थे और उसी समय के यह फोटो है और जो आरोफ हमिद सिंग पर आ रहे है तो गृपतारी हुए है इसको मैं ब्यक्तिकत तोर पर नहीं डालता हूं भीड में लोग मिले फोटो की चाहें ऐसा मेरे साथ हमेशा होता रहा है किसी भी जीला में जाते हैं हमारे कार्ट करता फोटो की चाहते हैं और उनको हम नराज़ नहीं करते हैं फोटो की चाहते हैं रही बात सरकार गिराने के नियत से जो सड्यंतर रचा जा रहा है विधायकों को खरिदने की बाता रही है इस संबंद में मैं जन्वरी फर्वरी में ही कि हमारे स्यल्प लिडर और प्रदेश सद्धक्स को और हमारे प्रभारी आये थे उन समय में हमारे पार्टी के इन स्सुप्री मौक जो हमारे त्रमौक प्रतादीकारी हैं उनको मैं ने जानकारी दी थी कि शुरुवाती कि दोर में तो मेरे करीबी कर्श करताओं से लोग मिल के उनको प्रास्ताओं दे रहे थे वहाना काम हुए तो फिर काम के बहाने से मुझसे लोग मिलते थे और अपना प्रास्ताओं लेके रखते थे एक बार तो मेरे पास लोग काम के बहाने आये मिले और हेबी एमाउंट का रास्ताव लाए और मेरे सामने उसको रखा भी था मैंने उन्हें डाट फाट कार कर भगाया उनका रास्ताव साफ था कि सरकार अब लोगों के हित में काम नहीं कर रही है आप लोग क्यों इस पार्टी में हैं आप लोग अपना एक अलग पार्टी बनाईए आप लोगों को मंत्री के पद से विभूसित किया जाएगा और आप लोगों को मन चाहा रकम देने की बात आई थी और मैंने सामने पैशा भी लाया गया था जिसे मैं नाट कर भगा दिया था और इन सभी चीजों की जानकारी मैं आपने आला पदादिकारियों को बता दिया था और हमारे सीम को भी मैं चार-पांच माह पहले भी इसकी जानकारी दी थी कि इस तरह को सड़यंतर हो रहा है आप लोग जरा ध्यान दिजिए और जो कि नराजगी है विधायकों का उन सभी चीजों पर भी विशेश ध्यान हो ताकि इस तरह के महौल ना बने और इधर पंदरा दिन के आश्पास हम लोग ने सीएम शेवी मिला था उनको भी मैं अभी भी अभी तक इस तरह के प्रयास हो रहा है उसकी जानकारी मैंने उनको इस पर स्तावर पर दी और मुझे लगता है उसी का परिणाम है कि अमिट सिंग जी की गिरिफतारी हुई है मैं कॉंग्रेस का सच्चा कार्शकर्ता के रूप में रहा हूं पार्टी में कितना उतार चढ़ाओ आया मैं कि उनाइस अंठनबे से पार्टी का सक्रिय कार्शकर्ता के रूप में रहा हूं यह निश्वाई का धक्त रहा हूं जीला धक्स रहा हूं आदिवासी कॉंग्रेस का धक्त रहा हूं जीला में भी पद्धारी रहा हूं और हमारे सीनियर लीडर जो हमारे सिंडेगा छेतर के पार्टी बदले लेकिन हम लोग स्थीर रहें पांच-छे लोगों के साथ हम लोग उन्हें पार्टी को मजबूत किया और आज सिम्डेगा जीला में दो-दो विधायक हैं इसी लिए मैंने अपने करत्व्यक को अपने जिम्वारी को निभाते हुए इस तरह के प्रयास्ति जानकारे हमारे मुखमंत्री जी को और हमारे पार्टी के सभी सिन्य रेडरों को मैं समय समय पर देता रहा हूं उसी का ये नतीजा है कि सरकार गिराने का सड़यंतर जो हो रही है उसका परदाफास एक सबूत के साथ हुआ है हमारे मानिय मुखमंत्री को मैं धन्यवाद देता हूं कि वे बेहुत गंभीरता से हम सब हम की बातों को लिए और इस तरह का कारवाई करके आज आदिवासियों का समर्थत और आदिवासियों का उमीद का इस सरकार को बचाने के लिए और सड़यंतर को विफाल करने के लिए जो काम की है इसके लिए मैं उनको भी बहुत भी धन्यवाद और बढ़ाय देता हूं मैं हमारे जन्ता शेभी कोई बताना चाहूंगा कि आपका ये विधायत को पैशा की बहुत जादे आउशक्त नहीं है जिस उमीद से हमारे जीले के मेंडूरिटी समुदाय के लोग ने भरोसा किया है उस भरोसा को कभी तुटने नहीं दूँगा और जो सरकार हमें वेतन के रूप में जो अन्या सुमिदाएं देती हैं मेरे लिए बहुत है चुकि मेरे जरूरत बहुत कम है और मेरे जरूरत के हिसाब से ये पैशा जो सरकार लेती है वो बहुत जादे है मैं उसी पे संतूष्त हूँ और आम जनता के साथ मैं कभी धोखा नहीं करूँगा ये मेरा भरोसा और विश्वास मैं दिलाता हूँ अब सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहे लगाता.in के साथ